Hello everyone, Management Mantra के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे service recovery. तो नेक्स्ट आप देखते हैं कि service recovery से रिलेटेड कौन कौन से टॉपिक आप इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो फर्स्ट है definition of service recovery, next है इसकी क्या प्रोसेस या बोले तो क्या स्टेप्स होती है service recovery के, इसके इंपॉर्टेंस और इसकी स्ट्रेटेजी। इनको डिटेल में देखने से पहले कॉर्नर बटन पे क्लिक करके आप service marketing की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, जिसके अंदर आप service marketing से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पर वीडियो देखेंगे। और डिस्क्रिप्शन में मैनेजमेंट और कॉमर्स से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट के वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। service recovery, तो फर्स्ट आता है इसकी definition. Service recovery simple words में बोला जाए तो जो भी service प्रोवाइडर है वो रिस्पॉन्स करता है, जो भी उसने service दी थी वो फेल हो जाती है उसके बदले में। मतलब आपने कोई सी service प्रोवाइड की थी, आप उसमें फेल हो गए, आपने अच्छी तरीके से नहीं दिए, तो आप कस्टमर का फीडबैक सुन के उसको रिकवर करते हैं। आपको इसमें ध्यान देना है क्योंकि लो एंट्री बैरियर है, हाई कंपटीशन है, मतलब मार्केट में लोग इजीली इंटर कर सकते हैं और जो कंपटीशन है वो बहुत ज़्यादा हाई है। तो कॉम्पिटिटर को देखना है कि वो कस्टमर को डिससेटिस्फाइड बिल्कुल भी ना करें। तो service recovery प्रिवेंट करती है कस्टमर्स को, हम कस्टमर को अपने पास बना के रखें, ना कि उसको कॉम्पिटिटर के पास जाने दें, इसलिए हम service recovery करते हैं। नेक्स्ट आता है कि क्या सिंपल स्टेप्स होती है service recovery की। तो इसमें है कि हम फर्स्ट लोगों को सुनते हैं, अपोलाइज करते हैं कि जो भी उनकी डिमांड थी उसके अकॉर्डिंग उनको सर्विसेज मिली है कि नहीं। फिर हम देखते हैं कि हम कैसे जो भी प्रॉब्लम है क्या पॉसिबल सॉल्यूशन हो सकते हैं और उसको हम कैसे फिक्स कर सकते हैं। फिर हम देखते हैं कि कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें तो नहीं लग रही है उनको हैप्पी करने के लिए, को देखते हैं कि हम ऐसे प्रॉमिस ना करें जिनको कि हम पूरा नहीं कर सकते हैं। तो फिर हमको देखना है कि कस्टमर की क्या नीड है, हम उनको कैसे अटेंशन दे सकते हैं और जो भी service देने में हमारी फेलियर हुई थी, जो भी उनको प्रॉब्लम्स आई है, हम उसको कैसे रिकवर करते हैं। फिर हम फॉलोअप लेते हैं कि वो पर्टिकुलरली सेटिस्फाइड हुआ है या नहीं। फॉर एग्जाम्पल कि अगर आपने कहीं से कुछ प्रोडक्ट परचेज किया है तो उसमें कुछ डिफेक्ट आ जाता है, तो आप उनको कॉल करते हैं, या तो वो रिप्लेस करके जाएंगे या उसमें कुछ चेंज करके देंगे आपको या उसको ठीक करके देंगे। तो ये बताता है service recovery को। नेक्स्ट आता है कि क्या इंपॉर्टेंस होते हैं service recovery के। तो ये एक क्रूशियल रोल प्ले करती है कैसे आप कस्टमर को सेटिस्फाइड कर सकते हैं। सेकेंड आता है फर्म देखती है, टेस्ट करती है कमिटमेंट को, service क्वालिटी को, service के सेटिस्फेक्शन को। आप उनके इम्पैक्ट को देखते हैं, कस्टमर की लॉयल्टी को, फ्यूचर प्रॉफिटेबिलिटी को, और फिर कंप्लेंट्स को कैसे हैंडल करना है ताकि आप प्रॉफिट सेंट्रिक रहें, ना कि कॉस्ट सेंट्रिक, मतलब आपका ज़्यादा प्रॉफिट हो। तो service recovery बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप कस्टमर को अपने लिए लॉयल बना के रखें, कमिटेड बना के रखें, उनको सेटिस्फाइड करें और आप उनको इजीली हैंडल करें ताकि आप ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर सकें। नेक्स्ट आता है कि क्या स्ट्रेटेजीज होती है service recovery की। तो फर्स्ट स्ट्रेटजी होती है कि जब भी हम service दे रहे हैं तो हम उनको सेफली दे, फर्स्ट टाइम में हम उसमें फेल ना हो।
ये बहुत इंपॉर्टेंट डायमेंशन होता है कि आप service क्वालिटी को मेंटेन करके रखते हैं। तो अगर आप कोई फेल नहीं होंगे उसमें तो आपकी service क्वालिटी बहुत अच्छी होगी। सेकंड स्ट्रेटेजी बताता है कि आप एनकरेज करते हैं, ट्रैक करते हैं कंप्लेंट्स को। जो भी फिफ्टी परसेंट कस्टमर्स होते हैं वो एनकाउंटर्स की प्रॉब्लम को कि वो कंप्लेंट्स को नहीं करते हैं, तो आपको उसको भी देखना है कि वो उनकी कंप्लेंट्स को करें, अगर उनको कुछ प्रॉब्लम है तो वो शेयर करें। नेक्स्ट आता है थर्ड स्ट्रेटजी, जो भी कस्टमर की कंप्लेन है हम उनको जल्दी से जल्दी रिस्पॉन्स करें, ना कि हम उनको टालते रहें हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी को कम करने के लिए। नेक्स्ट आता है कि हमको देखना है कि हम उनको एडिक्यूटली एक्सप्लेन करें, मतलब अच्छी तरीके से उनको एक्सप्लेन करें कि service फेल हुई है तो क्यों हुई है, उसके क्या रीजंस हैं। नेक्स्ट आता है कि ये स्ट्रेटजी बताती है कि कस्टमर को हम कैसे फेयरली देख सकते हैं, कि उनको हम जस्टिस दें, कस्टमर कंप्लेंट्स हैंडलिंग की क्या प्रोसेस होगी, उसकी स्पीड को देखना, कन्वीनियंस को देखना, उसके फॉलोअप को लेना। इसमें हम इंटरेक्शन को देखते हैं कि उनका बिहेवियर कैसा है service रिप्रेजेंटेशन के साथ में और उसका क्या आउटकम है। नेक्स्ट आता है कि ये स्ट्रेटेजी बताता है कि हम कैसे कल्टीवेट कर सकते हैं रिलेशनशिप को कस्टमर के साथ में, मतलब आप कैसे रिकवरी के थ्रू आप कस्टमर को आपके लॉयल कस्टमर बना सकते हैं और उनके साथ लॉन्ग टर्म तक रिलेशनशिप को मेंटेन करते हैं। तो ये स्ट्रेटेजी बताती है रिकवरी एक्सपीरियंस को कि ऑर्गेनाइजेशन ने जो भी उनकी फेलियर थी service की उसको कैसे इवेल्युएट किया है और कैसे सॉल्व किया है ताकि आपका एक्सपीरियंस अच्छा हो। तो इस वीडियो में आपने पढ़ा service recovery क्या होता है, इसकी डेफिनेशन, इसकी प्रोसेस, इंपॉर्टेंस और स्ट्रेटजी। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.